सनातन धर्म में मौनी अमावस्या का विशेष महत्व है। इस दिन मौन व्रत रखकर भगवान विष्णु की पूजा की जाती है। पहले तो इस अवसर पर श्रद्धालु गंगा, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, सरस्वती एवं नर्मदा नदी में आस्था की डुबकी लगाते हैं। अगर आप नदी सरोवर में नहीं भी नहा सकें तो घर में गंगा जल डालकर जल में और फिर स्नान करें। अगर गंगा जल ना हो तो तुलसी का पत्ता या बिल्वपत्र डालकर स्नान करें तो उत्तम। अगर हम धर्मशास्त्रों की माने तो मौनी अमावस्या की महिमा का बखान विस्तार पूर्वक किया गया है। मौनी अमावस्या के दिन स्नान ध्यान कर भगवान विष्णु की पूजा करने से सौ यज्ञों के समतुल्य फल की प्राप्ति होती है। भगवान विष्णु का आशीर्वाद प्राप्त होता है। शुभ मुहूर्त क्या है? अगर हम ज्योतिष की माने तो माघ माह की अमावस्या, जिसको हम मौनी अमावस्या कहते हैं, इस बार 9 फरवरी की सुबह आठ बजकर दो मिनट पर शुरू होगा और अगले दिन यानी 10 फरवरी को ब्रह्म बेला यानी सूर्योदय से पहले चार बजकर अट्ठाईस मिनट पर समाप्त होगा। सनातन धर्म में उदया तिथि की गणना होती है, इसलिए 9 फरवरी को मौनी अमावस्या मनाई जाएगी। शुभ योग क्या है? मौनी अमावस्या के दिन सर्वार्थ सिद्धि योग का निर्माण हो रहा है और इस योग का निर्माण सुबह सात बजकर पाँच मिनट से होगा, देर रात ग्यारह बजकर उनतीस मिनट तक रहेगा। तो प्रातःकाल स्नान, ध्यान, पूजा, जप, तप, दान, पुण्य करें। किसी कारणवश प्रातः आप नहीं कर पाते हैं तो दोपहर के समय में भी स्नान दान कर सकते हैं। मौनी अमावस्या के दिन ब्रह्म बेला में उठकर सबसे पहले भगवान को प्रणाम करें, फिर स्नान वगैरह करें, मौन रहें, बोलिएगा मत। अगर पूरा दिन आप मौन नहीं रह सकते हैं तो कम से कम जब तक आप स्नान नहीं कर लेते तब तक मौन रहें। स्नान दान करने के बाद बोल सकते हैं। और इस दिन भगवान भास्कर को यानी भगवान सूर्य को भी एक लोटा जल में थोड़ा सा काला तिल डालकर जरूर अर्पित करें। जितना ज़्यादा हो श्री हरि का नाम लें। फिलहाल आपसे विदा लेंगे, धन्यवाद।